ये सारी ही घटना घटी 13 जुलाई 2024 को, जब यूपी के मुरादाबाद में एक घर में रात को करीबन एक डेढ़ बजे दो लोग आ घुसते हैं। ये घर Anil Chaudhary का था। वो लोग आकर उसके ऊपर हमला करने लगते हैं और Anil Chaudhary की वाइफ तनु चौधरी उन्हें देखकर काफी बुरे तरीके से चिल्लाने लगती है। कुछ ही देर बाद उनकी बेटी भी जाग जाती है और उन दो लड़कों में से एक लड़का वहां से भाग जाता है, लेकिन दूसरा अभी भी Anil Chaudhary के ऊपर हमला कर रहा था। और जब उसे ये लगने लगा कि कुछ ही देर बाद तो इनके आस पड़ोस में रहने वाले सारे लोग यहाँ पर आ जाएंगे, क्योंकि अब ये महिला चिल्ला रही है, तो वो भी वहां से भागने लगता है, लेकिन वो ज्यादा दूर तक नहीं जा पाया, जबकि बीच में ही लड़खड़ाकर वहीं पर गिर जाता है। तनु चौधरी के चिल्लाने की आवाजों को सुनकर उनके सारे ही पड़ोसी वहां पर उनके घर पर आ पहुंचते हैं और उन्हीं में से कुछ लोगों ने पुलिस वालों के पास कॉल कर दिया। पुलिस वाले भी इनके घर पर आ पहुंचते हैं और यहाँ पर आकर पुलिस वालों ने देखा कि तनु चौधरी का, इसके परिवार वालों का रो रो कर काफी ज्यादा बुरा हाल हो चुका है, क्योंकि Anil Chaudhary का यहाँ पर अगर इनके घर पर देखा जाए तो चारों तरफ ही खून फैला हुआ है। Anil Chaudhary को काफी बुरे तरीके से उन्होंने मार डाला था, जिसके चलते पुलिस वालों ने उसकी बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और दूसरी तरफ उस महिला से ही बातचीत करनी शुरू कर दी कि यहाँ पर हुआ क्या था। तो तनु चौधरी ने सारी ही चीजें डिटेल से पुलिस वालों को बताना शुरू किया कि जनाब मेरा नाम तनु चौधरी है और इनके पति का, जिनका कि अब कत्ल हो चुका है, उनका नाम Anil Chaudhary है। अब ये दोनों ही पति पत्नी बड़े ही आराम से रात को जब सो रहे थे तो दो लोग यहाँ पर आते हैं जो कि इनके साथ ही काम किया करते थे। शायद किसी बिजनेस की डील वगैरह के लिए वो लोग यहाँ पर आए होंगे या फिर पेमेंट वगैरह करने के लिए यहाँ पर आए होंगे। जैसे ही उसके पति जाकर उनसे मिलते हैं, वो लोग यहाँ पर इनके रूम में आते हैं तो उन्होंने इसके ऊपर हमला करना शुरू कर दिया और जब तक वो कुछ समझ पाती उन्होंने काफी बेरहमी से इनके ऊपर काफी सारे हमले कर दिए थे। अब ये घबरा चुकी थी, जिसके बाद ये चिल्लाने लगती है और आस पड़ोस के सारे ही लोग यहाँ पर आ पहुंचते हैं और बाद में वो दोनों ही यहाँ से भाग जाते हैं। पुलिस वाले Anil Chaudhary के बारे में जो कुछ भी वो लोग पता लगा सकते थे वो लोग पता लगाने की कोशिश करते हैं और उन्हें पता चलता है कि Anil Chaudhary पीतल के यहाँ के काफी बड़े एक व्यापारी हैं और बिजनेस के सिलसिले में काफी सारे लोग इनके पास आते रहते हैं। लेकिन ये बात काफी ज्यादा अजीब है कि रात के अब करीबन दो बजने वाले हैं, इस टाइम ये किस तरीके की डील कर रहे थे और हो ना हो ये सारा का सारा जो मामला है ये सिर्फ बिजनेस से नहीं जुड़ा हुआ है। और उसके बाद पुलिस वालों की नजर Anil Chaudhary की बेटी पर पड़ती है जो कि वहीं पर खड़ी हुई थी। तो एक दो पुलिस वाले उसे एक दूसरे रूम में लेकर जाते हैं और वहाँ पर आराम से उसे बैठा कर पानी वगैरह पिलाकर आराम से पूछने लगते हैं कि बेटा यहाँ पर क्या हुआ था, क्या तुमने यहाँ पर कुछ देखा था जिससे कि हम लोग इस बात का पता लगा पाएं कि आखिरकार तुम्हारे पिता के साथ ये सब किसने किया और आखिरकार ये सब क्यों हुआ। तो उस लड़की ने ये सारी ही चीज़ें डिटेल से बतानी शुरू कर दी कि हाँ मैं आपको बता सकती हूँ, और वो पुलिस वालों को बताने भी लगती है। उसने बताया कि दो लोग उसके पिता के ऊपर काफ़ी बुरे तरीके से हमला कर रहे थे। एक कोने में खड़ी होकर उसकी माँ काफ़ी बुरे तरीके से रो रही थी, उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था और ये सारा ही मंजर देखकर मैं भी काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती हूँ। और उसके बाद उसने देखा कि यहाँ पर आसपास में जिस भी जगह पर वो देख रही है वहाँ पर काफ़ी सारा खून फैला हुआ है और इन दोनों ही लोगों ने उसके पिता को मार डाला है। लेकिन इसी इन्वेस्टिगेशन के बीच और जब उस बच्ची से पुलिस वाले पूछताछ कर रहे थे तो उस बच्ची ने कुछ एक ऐसी बातें बताई जिसके चलते पुलिस वालों के दिमाग में अब खटकने लगा था कि हो ना हो जो कातिल है वो इनके काफ़ी ज़्यादा नज़दीक का है, क्योंकि Anil Chaudhary की बेटी मानवी ने ये बात बताई कि जो वो कातिल थे जो कि यहाँ पर आए थे वो कन्हैया मामा के यहाँ पर काफ़ी बार उसने देखे हैं। जब भी वो अपने काम पर जाती है या फिर कहीं पर भी उसे बाजार में जाना पड़ता है तो काफ़ी बार उसने ये चीज़ देखी है कि ये दोनों के दोनों कातिल जो कि आज रात उनके घर पर आए हैं वो बहुत बार उसने कन्हैया मामा के यहाँ पर देखे हैं।
मैंने देखा था कि पापा जी यहाँ पे कमरे में आके बैठ गए, ले, लेटा दिया है उनको और दो लोग आए थे उनके चाकू मारे थे और यहाँ पे पता नहीं कहाँ कहाँ मारा था और पूरे कमरे में ब्लड ब्लड हो गया था और उन दोनों का नाम मोहित और अमोद था। मैं ट्यूशन जाती थी वहाँ मिलते
तो पापा जी को जानते थे वो?
नहीं,
जानते नहीं थे पापा जी को वो?
पापा जी भी नहीं जानते थे।
तो उन्होंने क्या कहा था पापा जी से? कैसे आए अंदर वो अंदर तक?
उन्होंने फ़ोन करा था और कहा था कि पैसे फर्म के पैसे लेने आ जाओ, हम बाहर खड़े हुए हैं। बस इतना ही देखा था।
आप कहाँ थे उस वक्त जब पापा जी के साथ ये सब हो रहा था?
मैं सो रही थी, पापा जी चिल्ला रहे थे और रो रहे थे और फिर वो हम जब मैं उठ गई मम्मी को उठाया था, फिर वो भाग गए थे।
तो अब पुलिस वाले वापस तनु के पास जाते हैं और उससे पूछताछ करने लगते हैं कि आखिरकार ये कन्हैया कौन है। और उसके बाद तनु पुलिस वालों को कन्हैया के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता पाती है। अब वो थोड़ा घबराने लगी थी पुलिस वालों के साथ बातें करने में और काफ़ी सारी बातें पुलिस वालों को ये लग रहा था कि तनु हमसे छिपा रही है। तो पुलिस वाले तनु को ही अपने साथ पकड़ कर लेकर जाते हैं और वहाँ पर जाकर उससे पूछताछ करने लगते हैं। और कुछ ही देर बाद तनु अपने ही बयानों में फंस जाती है और उसके बाद पुलिस वाले पूछने लगते हैं कि तुम सारा का सारा कांड आराम से बता दो, क्योंकि हमें पता चल चुका है कि जरूर हो ना हो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली तुम्हारा भी इसमें हाथ है। और उसके बाद तनु ने एक ऐसी कहानी बताई जिसके बाद पुलिस वालों का ये पूरा ही केस खुलकर सामने आ जाता है। तनु ने बताया कि उसकी शादी अनिल से करीबन पंद्रह साल पहले हुई थी। शादी के बाद उनको एक बेटी होती है। वो काफ़ी ज़्यादा खुश थे इस चीज़ को लेकर कि उनके घर में एक नया मेहमान आया है, लेकिन इस बच्चे के कुछ एक दिनों बाद ही दोबारा से उनके घर पर एक लड़की होती है। लेकिन तनु अब की बार थोड़ी निराश थी क्योंकि उसे अपनी ज़िंदगी में एक बेटा चाहिए था, लेकिन लगातार उसे तो दो बेटियां हो चुकी थी। लेकिन दूसरी तरफ अगर अनिल को देखा जाए तो वो अपनी दोनों बेटियों के साथ ही काफ़ी ज़्यादा खुश था। अक्सर तनु अनिल से कहा करती थी कि हमारी तो लगातार बेटियां होती जा रही हैं, लेकिन आगे चलकर अगर देखा जाए तो इनकी शादी कर दी जाएगी, ये अपने अपने घर चली जाएंगी और उसके बाद हम लोग अकेले रह जाएंगे, तो मुझे एक बेटा चाहिए। लेकिन अनिल का ये कहना था कि तुम थोड़ा शांति रखो, तुम्हें इतनी ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, बेटा भी हमें हो जाएगा, तुम्हें इतनी ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए। लेकिन अब तनु को काफ़ी ज़्यादा चिंता होने लगी थी कि हो सकता है अगली बार भी हमें अगर बेटी ही हो जाएगी तो हम लोग क्या करेंगे, हो ना हो इसका जुगाड़ हमें पहले ही करना होगा। और अनिल इस बात से इनकार कर देता है कि ये सारी चीज़ें हमारे हाथों में नहीं होती, ये तो सारी की सारी भगवान की देन है और हो सकता है अगर हमारी किस्मत में होगा तो हमें बेटा भी ज़रूर हो जाएगा। यही सारी बातें बोलकर अब वो बिजनेस तो किया ही करता था, पीतल का काफ़ी बड़ा व्यापारी वो था, अपने काम पर चला जाता है और अपने काम के सिलसिले में वो ज़्यादातर टाइम अपने घर से बाहर ही रहा करता था। लेकिन दूसरी तरफ अगर तनु को देखा जाए तो वो अब घर पर काफ़ी ज़्यादा परेशान रहने लगी थी। पूरा का पूरा दिन उसके दिमाग में यही बात चलती रहा करती थी कि अगर उनके घर पर बेटा नहीं होता है तो उनका क्या होगा। यही सारी बातें जब वो सोच रही थी तो एक टाइम ऐसा आया जब उसे पता चलता है कि अगर हम लोग पूजा वगैरह करवा लेते हैं, पाठ वगैरह करवा लेते हैं तो हमें लड़का ज़रूर होगा। और यही सारी बातें सोचते हुए वो काफ़ी सारे मंदिरों में जाती है, वहाँ पर जाकर पूजा अर्चना करवाती है, बहुत सारे पंडितों से वो मिलती है। पंडितों के बाद वो तांत्रिकों के पास भी जाने लगी थी और वहाँ पर जाकर तांत्रिकों को अपनी सारी की सारी समस्या बताती कि उसे अपनी ज़िंदगी में एक बेटा चाहिए। अगर दूसरी तरफ अगर उसके पति को देखा जाए तो उसे इस बारे में कोई भी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ज़्यादा इंटरेस्ट भी उसका नहीं है कि हमें बेटे की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है और पुत्र प्राप्ति के लिए आप लोग जितना भी कहेंगे मैं उतना खर्चा करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि हम लोगों के पास पैसे की कोई भी कमी नहीं है। इसी तरीके से तनु अगले काफ़ी दिनों तक या फिर हम लोग कहें अगले काफ़ी सालों तक यूं ही पंडितों के पास, तांत्रिकों के पास और अलग-अलग जगहों पर यूं ही धक्के खाती रहती है। और इसी तरह एक बार वो एक मंदिर में गई हुई थी जहां पर उसकी मुलाकात कन्हैया नाम के एक तांत्रिक से होती है और वो कन्हैया को अपनी पूरी की पूरी कहानी सुनाती है कि उसे अपनी ज़िंदगी में एक बेटा चाहिए, पहले ही उसे दो बेटियां हो चुकी हैं और इसका उपाय क्या हो सकता है और पुत्र प्राप्ति के लिए वो कुछ भी कर सकती है। ये सारी ही बातें वो कन्हैया को बताती है। कन्हैया ये बात कहता है कि ये कोई खास बड़ी बात नहीं है, आपके जैसे ही काफ़ी सारी दुखिया यहाँ पर पहले भी आ चुकी हैं और मैंने उनकी मदद की है, तो मैं आपकी मदद भी कर सकता हूँ। ये बात बोलकर कन्हैया उसे वहीं पर मंदिर में लेकर जाता है। काफ़ी सारे हवन वगैरह वो उसके साथ करता है और काफ़ी सारी विधियाँ वो उसे बताता है और लगातार ये बात कहता है कि अब अगर आपको बेटा ही चाहिए तो एक दो बारी में तो काम बनने से रहा, तो अक्सर आपको यहाँ पर आकर पूजा अर्चना करनी पड़ सकती है और इसके अलावा काफ़ी तरह के अलग-अलग कर्म कांड हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं। तनु इन सारी ही चीज़ों के लिए तैयार हो जाती है और अक्सर अब वो कन्हैया के पास जाने लगी थी। अगले काफ़ी दिनों तक वो लोग एक दूसरे के साथ काफ़ी सारा टाइम बिताते हैं और दूसरी तरफ जब अनिल को इन सारी ही चीज़ों के बारे में पता चलता है कि उसकी पत्नी पुत्र प्राप्ति के लिए कुछ इस तरीके के काम कर रही है, तो वो अपनी पत्नी को समझाता है कि इन सारी ही चीज़ों में हम लोग बिल्कुल भी कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ये सारी की सारी भगवान की देन होती है और तुम अपना कीमती टाइम और पैसा इन सारी ही चीज़ों में बर्बाद मत करो। तनु इस बात को सुनकर हाँ भर भी लेती है, लेकिन अभी भी वो लगातार कन्हैया से बार-बार मिलती रहती है। अब वो ज़्यादातर टाइम कन्हैया के साथ ही बिताने लगी थी क्योंकि उसके पति तो अपना पूरा का पूरा दिन बाहर ही रहा करते थे, हफ्ते में दो तीन बार ही वो बस आया करते थे और अब पूरा का पूरा दिन जब वो अपने घर पर अकेली रहा करती थी तो पुत्र प्राप्ति तो उसे करनी ही थी, तो अपना ज़्यादातर टाइम वो कन्हैया के साथ बिताया करती थी। कन्हैया बीच-बीच में इनके घर पर भी आया करता था और अपना काफ़ी सारा टाइम ये इनके घर पर बिताया करता था। तो तनु ने अपने दोनों ही बेटियों को ये बात कहनी शुरू कर दी कि जो ये हर रोज बंदा अपने घर पर आता है ये कोई और नहीं जबकि तुम्हारा मामा है, इसका नाम कन्हैया मामा है। उसने ये सारी ही चीज़ें अपने पड़ोस वालों को भी बताई कि ये मेरा भाई है, कुछ इस तरीके से हम दोनों की रिश्तेदारी है, जो कुछ भी उसे बताना था वो सारी ही चीज़ें वो बता देती है। क्योंकि नॉर्मली तौर पर कोई व्यक्ति किसी के घर पर जाता है तो आस पड़ोस वालों को ये सारी ही चीज़ें पता चल जाती हैं और वो लोग सवाल जवाब करेंगे कि हमारे आस पड़ोस में ये सब क्या चल रहा है। तो इस रिश्ते को पहले ही तनु ने नाम दे दिया था और अब जब ये लोग एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बिता रहे थे तो ये आपस में एक दूसरे के बहुत ज़्यादा नज़दीक आ जाते हैं और उसके बाद इन्होंने ये डिसाइड किया कि हम लोगों को शादी कर लेनी चाहिए। लेकिन तनु का ये कहना था कि जब तक उसके पति उसके साथ हैं वो उन्हें साथ बिल्कुल भी नहीं रहने देंगे और कन्हैया तो पहले से ही तैयार था। तो उसने ये बात कही कि हमें कुछ ना कुछ ऐसा जुगाड़ करना होगा जिससे कि तुम्हारा पति हमारा कुछ भी ना बिगाड़ पाए, क्योंकि असल में अगर देखा जाए तो कन्हैया की नज़र तो अनिल की प्रॉपर्टी पर थी। वो तनु को एक चाबी की तरह यूज करना चाहता था और उसके बाद कन्हैया ने ये बात कही कि अब हमें क्या करना चाहिए। तनु ने कहा कि हम लोग यहाँ से काफ़ी ज़्यादा दूर भाग जाते हैं, वहाँ पर जाकर शादी कर लेंगे और आगे चलकर हमारी ज़िंदगी काफ़ी अच्छे से बीतने वाली है। लेकिन कन्हैया इन सारी ही चीज़ों से मना कर देता है क्योंकि अगर वो लोग यहाँ से भाग जाते हैं तो पैसे प्रॉपर्टी तो उसे मिलने वाली नहीं है और उसके बाद अगर प्रॉपर्टी ही नहीं मिलेगी तो वो तनु से शादी ही क्यों करे। तो उसने तनु से कहा कि हम लोग यहाँ से भाग तो जाएंगे, लेकिन आगे चलकर गरीबी में गुजारा कैसे करेंगे, तो हमें कुछ ना कुछ ऐसा जुगाड़ करना चाहिए जिसकी मदद से हम लोगों के पास बहुत सारा पैसा भी आ जाए और हम लोगों के बीच से अनिल भी हट जाए। तो तनु यही बात कहती है कि अब तुम ही बताओ हमें क्या करना चाहिए। और उसके बाद कन्हैया ने अपना पूरा ही प्लान तनु को बताना शुरू किया कि हम लोगों को इसे जान से मारना होगा। तनु पहले तो घबरा जाती है, लेकिन जब उसे ये चीज़ लगने लगती है कि उसका प्रेमी उसे ये सारी ही बातें बोल रहा है और आगे चलकर उनकी ज़िंदगी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनने वाली है, तो वो भी इस चीज़ के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन तनु के दिमाग में अभी भी ये बात थी कि इस काम को अंजाम कौन देगा। तो कन्हैया ने कहा कि मेरे दो चेले हैं, मोहित और आमोद, वो इस काम को अंजाम दे सकते हैं। वो तुम्हारे घर पर जाकर तुम्हारे पति को निपटा सकते हैं, लेकिन उसमें मदद तुम्हारी भी चाहिए होगी। तनु इस चीज़ के लिए बिल्कुल तैयार हो जाती है और उन लोगों ने आपस में बैठकर ये प्लान बनाना शुरू किया और उस प्लान के मुताबिक कन्हैया अपने उन दोनों चेलों को वहां पर उनकी गली के बाहर लेकर आ जाता है। बाइक पर लेकर वो उन्हें आ चुका था और उसके बाद उन दोनों ही चेलों को उनके घर पर भेज देता है। दूसरी तरफ अगर तनु को देखा जाए तो उसने रात को खाने के दौरान अपने पति को थोड़े नशे की दवाई दे दी थी और जो अपने घर का मेन दरवाजा था उसने उसे खुला छोड़ दिया था। जिसके बाद मोहित और आमोद इनके घर पर जा पहुंचते हैं। वहां पर ये दोनों के दोनों हथियार वगैरह अपने लेकर गए थे, जो कुछ भी वो लोग ले जाना चाहते थे, चाकू वगैरह। और जब वो लोग अनिल के रूम में पहुंचते हैं, क्योंकि उसकी पत्नी ने पहले ही यहाँ पर सारा का सारा सिस्टम तो जचा ही रखा था, तो वहां पर पहुंचने के बाद वो लोग अनिल के ऊपर हमला करने लगते हैं। अनिल थोड़ा हाथ तो चिल्लाता है, लेकिन उसके बाद उसके ऊपर इतने ज़्यादा लगातार वो लोग हमले कर देते हैं कि अनिल वहीं पर अपनी जान गंवा देता है। लेकिन अनिल जब चिल्ला रहा था तो उसके चिल्लाने की आवाज़ से उसकी बेटी की नींद खुल जाती है, जिसके बाद वो उनके कमरे में आती है और यहाँ का मंजर देखकर वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है। उसकी बेटी ने देखा कि उसकी माँ एक कोने में खड़ी हुई है और वो काफ़ी बुरे तरीके से चिल्ला रही है। दरअसल वो चिल्लाना तो नहीं चाहती थी, लेकिन जब तनु ने ये चीज़ देखी कि उसकी बेटी यहाँ पर आ चुकी है, वो कातिलों के जस्ट साइड में ही खड़ी है और अगर वो नहीं चिल्लाती है तो उसकी बेटी को ये बात पता चल जाएगी कि जो उसके पिता का कत्ल हो रहा है और जो ये कातिल यहाँ पर आए हुए हैं उनकी माँ इन कातिलों से मिली हुई है। तो वो भी वहीं पर चिल्लाने लगती है और उनकी चिल्लाहट को सुनकर उनके पड़ोसी आने लगते हैं। मोहित तो तुरंत वहां से भाग जाता है तनु के जस्ट चिल्लाते ही, लेकिन दूसरी तरफ आमोद को देखा जाए तो वो अभी भी अनिल के ऊपर हमले कर रहा था और इसी हमले के दौरान हड़बड़ाहट के चक्कर में वो खुद की ही हाथ की नस काट लेता है, जिसके बाद उसके शरीर से भी काफी सारा खून बहने लगता है। और जब वो यहाँ से भाग कर गया था उसका काफ़ी सारा खून यहीं पर गिर जाता है। उसके बाद वो बाहर चला तो जाता है, लेकिन ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाया, क्योंकि ज़्यादा खून बह जाने के कारण, खून की कमजोरी के कारण उसे चक्कर आने लगते हैं। बीच में ही कहीं पर भी वो गिर जाता है और वहाँ पर गिरने के बाद उसके सारा का सारा ब्लड लॉस हो जाता है और वो भी वहीं पर अपनी जान गंवा देता है। और जब पुलिस वाले यहाँ पर आए थे, Anil Chaudhary की उन्होंने डेड बॉडी को हिरासत में अपने ले लिया था। यहाँ आसपास में थोड़ी इन्वेस्टिगेशन पुलिस वाले कर रहे थे, तो उस टाइम उन्हें वहाँ पर एक डेड बॉडी और मिली थी और वो आमोद की ही थी, जो कि इसके ऊपर हमला करके यहाँ से भाग रहा था। और अनिल की बेटी ने पहचान लिया था कि ये तो वही बंदा है जो कि उसके पिता के ऊपर हमला करके यहाँ से भाग रहा था। तो पुलिस वालों के दिमाग में उस टाइम पहले तो ये कंफ्यूजन आ रहा था कि दो कातिल यहाँ पर आए, उनमें से एक कातिल तो बाहर मरा पड़ा है, तो क्या जो उसके साथ यहाँ पर आया था उसने ही उसे मार डाला। इसी तरीके के काफ़ी सारे कंफ्यूजन उन लोगों के दिमाग में थे। लेकिन जब तनु ने ये सारी ही चीज़ें पुलिस वालों को बताई तो पुलिस वालों को सारा मामला समझ में आ चुका था और उसके बाद मोहित को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। तनु भी इस टाइम पुलिस की गिरफ्त में पहले से ही थी, तो अब कन्हैया को ढूंढा जाता है और कुछ इस तरीके से एक पत्नी ने अपने ही पति को मरवा डाला। पता नहीं इसका मेन कारण तो क्या था, क्योंकि उसका पति उसे काफ़ी ज़्यादा प्यार किया करता था, ये खुद तनु बोल रही थी। लेकिन दूसरी तरफ अगर उसका पति उसे प्यार कर ही रहा था तो वो कन्हैया के पास क्यों गई थी? इन सारी ही चीज़ों का जवाब ना तो पुलिस वालों के पास है और ना ही किसी और के पास। अगर आप लोग इस बारे में कुछ भी जानते हो या फिर अंदाज़ा लगा सकते हो कि तनु ने ऐसा क्यों किया, तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसके साथ साथ ये भी बताएं कि क्या आप लोग इस केस के बारे में और कुछ भी जानते हैं। अगर पता हो तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि और लोगों को भी पता चल पाए कि इस केस में और क्या-क्या हुआ था। वैसे दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर offbeat podcast को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरीके के काफ़ी सारे ट्विस्टेड केस मैं यहाँ पर लेकर आता रहता हूँ। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट शाह नवाज को and write a beautiful comment to get shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए ट्विस्टेड केस के साथ।